अंडे का Yakhni Pulao सिंपल और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, टेस्टी और बेहद लजीज बनती है और फटाफट से बन भी जाती है। तो अंडों का Yakhni Pulao बनाने के लिए पहले लेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर घी, एक चौथाई कप तेल डाल लेते हैं। अंडे मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं 8। हल्के हाथों से छुरी या फिर फोर्क से इस तरह से इस पर कट्स लगा लेंगे ताकि अंडे फ्राई करने पर फटे नहीं। अब मीडियम फ्लेम पर अंडों को फ्राई कर लेंगे। हल्का सा इन पर गोल्डन कलर आ जाए तब तक इसे फ्राई कर लेंगे और इसके बाद ये सारे अंडे निकाल लेते हैं तेल ड्रेन करके। अंडों को हम साइड में रख देंगे। इसी तेल में अब डाल लेते हैं 2 मीडियम साइज़ की प्याज पतले स्लाइसेस में कटी हुई। प्याज को फ्राई कर लेते हैं। अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए तब तक प्याज को फ्राई करेंगे। थोड़ी सी प्याज इसमें से निकाल लेते हैं पुलाव की गार्निशिंग के लिए। बाकी प्याज में ऐड कर लेंगे खड़े मसाले। 2 इंच का है ये दालचीनी का टुकड़ा, 2 स्टार फूल, आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच काली मिर्च, 2 काली बड़ी इलायची, 2 तेज़पत्ता और 2 टुकड़ा है जावित्री का। इस खड़े मसाले को डालकर बस आधे मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे। प्याज हमारी पहले से ब्राउन हो चुकी है, इसे ज़्यादा फ्राई करेंगे तो प्याज जल जाएगी। अब अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेते हैं 2 बड़े चम्मच भरकर और इसे फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए तब तक इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम को अब लो कर लेते हैं और इसमें पाउडर मसाले डालेंगे। आधा चम्मच डालेंगे सौंफ का पाउडर, 1 चम्मच भरकर डालेंगे धनिया का पाउडर और थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ ताकि मसाले भूनते वक्त जले नहीं। पानी डालने के बाद मसालों को मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं। जैसे ही आप देखें कि तेल सेपरेट होने लगा है, बस इसी टाइम पर हम डाल देंगे आधा कप दही अच्छी तरह से फेंटा हुआ। दही के साथ ही डाल लेते हैं 5 से 6 हरी मिर्चें बीच से स्लिट की हुई। जितना तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से आप इसमें मिर्च ऐड कर सकते हैं। दही डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर अब मसालों को अच्छी तरह से हमें भूनना है। 3 से 4 मिनट के लिए मसालों को अच्छी तरह से भूनेंगे चलाते हुए। इस तरह भूनने से खड़े मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छी तरह से रिलीज हो जाएगा मसालों में। फिर से जब आप देखें कि मसाले से तेल सेपरेट होने लगा है, बस इसी टाइम पर हम पानी ऐड कर लेते हैं। चावल का 1.5 गुना पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। 2.5 कप चावल, करीब आधा किलो चावल हम डालेंगे। इस हिसाब से इसमें करीब 4 कप पानी ऐड कर लेते हैं। पानी के साथ ही डाल देते हैं चावलों के हिसाब का नमक। हाई फ्लेम पर अब अच्छा सा इसमें बॉईल आ जाने देते हैं। फिर इसमें ऐड कर लेंगे भिगो कर धोए हुए बासमती चावल। ये आधा किलो चावल है, करीब 2.5 कप। चावल डालने के बाद फ्लेम को हाई ही रखना है। अच्छा सा चावलों में बॉईल आ जाए और पानी सूखने लगे, इसी टाइम पर हमें इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालना है। गरम मसाला डालकर हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है ताकि चावल टूटे नहीं। गरम मसाले को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अंडे जो हमने फ्राई करके रखे हैं इसे इस तरह से यहाँ पर डाल देते हैं। अच्छी तरह से इसे फैला लेंगे चावलों पर और ढककर इसे हमें दम पर पकाना है करीब 15 से 20 मिनट के लिए। चावल अच्छी तरह से पक जाए तब तक हम इसे पका लेते हैं।
फ्लेम को बंद कर देते हैं, ढक्कन हटा लेंगे। बढ़िया सा अंडे का Yakhni Pulao बनकर रेडी हो गया है। अब तली हुई प्याज से इसे गार्निश कर लेते हैं। मज़ेदार से Anda Yakhni Pulao को दही वाले रायते के साथ, कचूमर या फिर सैलेड के साथ सर्व कर लीजिए।